Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ sabut masoor dal ki sabji. एकदम नया और हटके तरीका मैं बताने वाली हूँ जो कि आपको बहुत पसंद आने वाली है, तो पूरे वीडियो में बने रहिएगा। इस सब्जी को बनाने के लिए मैंने एक कप लिया है भीगी हुई मसूर दाल। इसे मैंने रात भर के लिए भिगा दिया था। अगर आपके पास टाइम कम है तो तीन चार घंटे के लिए भिगा सकते हैं। उसके बाद हमें इसे ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेना है ताकि हम इसे ग्राइंड करके पेस्ट तैयार कर सकें। साथ में मैंने यहाँ पर लिया हुआ है दो हरी मिर्ची और एक टुकड़ा अदरक ट्रांसफ़र करेंगे। इसी के साथ मैंने लिया है पाँच कली लहसुन की और इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा। साथ में मैंने ले लिया है यहाँ पर हाफ कप पानी। पानी ऐड करके हम ग्राइंड कर लेंगे ताकि अच्छे से ग्राइंड होकर पेस्ट तैयार हो जाए। उसके बाद सब्जी बनाने के लिए ग्रेवी हम बनाएंगे। तो एक कढ़ाई में एक चम्मच भर करके रिफाइंड ऑयल ऐड करेंगे। जैसे ही ऑयल आपका अच्छे से गर्म हो जाता है, गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। एक चम्मच जीरा ऐड कर दीजिए। जीरा क्रैश होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक तेज पत्ता तोड़ करके और साथ में दो सूखे लाल मिर्ची लिया है मैंने। जीरा अच्छे से क्रैश हो चुका है तो इसमें हम थोड़ा सा प्याज बारीक चॉप की हुई ऐड करेंगे। मिक्स करके दो मिनट तक पका लेंगे। जैसे ही आप देखो कि प्याज आपकी हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है, सारा जूस निकल चुका है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे दो टमाटर बारीक चॉप करके। साथ में हम ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। नमक ऐड करने से टमाटर हमारा जल्दी से गल जाएगा। मिक्स करते हुए हमें इसे चार पाँच मिनट पकाने की ज़रूरत पड़ेगी जब तक कि टमाटर अच्छे से गल ना जाए। फिर इसमें हम ऐड करेंगे मसाला। तो मैंने ले लिया है आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। आप जितना सब्जी को स्पाइसी बनाना चाह रहे हैं उस हिसाब से लाल मिर्ची पाउडर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। साथ में मैंने ले लिया है यहाँ पर आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ सब्जी में कलर लाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ। सभी मसाले को मिक्स करेंगे और लो फ्लेम पे छोड़ देंगे पकने के लिए। जब तक हमारा मसाला पकेगा हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो मैंने दाल का पेस्ट एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसमें हम एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। साथ में लिया है मैंने एक चम्मच साहूजी गरम मसाला पाउडर। इसी के साथ हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने ले लिया है यहाँ पर नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू का रस अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर दो चम्मच दही का यूज़ कर सकते हैं। नींबू का रस ऐड करने से खट्टा फ्लेवर आ जाएगा। थोड़ा सा पानी डाल करके हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
हमें दाल के पेस्ट को एकदम नॉर्मल गाढ़ा रखना है। जैसे कि ये देखिए, इतना गाढ़ा रहेगा ना तो हम अच्छे से बना पाएंगे। उसके बाद तावा गर्म होने के लिए रखिए, इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डालेंगे और पूरे तावे पे ऑयल को फैला देते हैं। जैसे ही आप देखो कि आपका तावा अच्छे से गर्म हो चुका है, गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा। एक चम्मच हम पेस्ट को डालेंगे और तावे पे फैला देंगे। ये मैंने मीडियम साइज़ का फैलाया हुआ है, हमें इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना, एकदम नॉर्मल रखना है। जैसे ही आप देखो कि ये ऊपर से जो है ना थोड़ा थोड़ा सा ड्राई दिखाई देने लगा है, फिर इसे हम नीचे से चम्मच डाल करके हल्का हल्का सा निकालेंगे और चिपका देंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा निकालिएगा और फिर चिपकाएंगे तो अच्छे से ये चिपकेगा। तो तीन बार में मैंने इसे चिपका लिया है और ये यहाँ पर अच्छे से चिपक कर तैयार हो चुका है। इसे घुमा करके हम दूसरी तरफ भी सेक लेंगे। अब ये अच्छे से सेक करके तैयार हो चुका है, इसे हम बाहर निकाल के रख लेते हैं। इसी तरीके से बाकी भी बना करके तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसे तीन बनाया हुआ था और उसके बाद इसे हम कट कर लेते हैं। आप जितना सब्जी बना रहे हैं उस हिसाब से बना लीजिएगा और इसे मीडियम साइज़ का कट करके तैयार कर लेंगे। दूसरी तरफ हमने गैस पे मसाला पकने के लिए रखा था, तो मसाला भी अच्छे से पक चुका है। काफ़ी ऑयल अलग-अलग दिखाई देने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक कप पानी। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें हम एक चम्मच कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे, जिससे कि सब्जी में बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। और सब्जी का टेस्ट बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैगी मैजिक मसाला। तो चम्मच से ले रहे हैं तो एक चम्मच लीजिएगा, पैकेट से ले रहे हैं तो आधी पैकेट। सभी चीज़ों को एक बार फिर से मिक्स किया है मैंने और ग्रेवी से उबाल आना शुरू हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे। एक बार मिक्स करेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट में अच्छे से पक जाएगा। उसके बाद गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। ऊपर से हरा धनिया थोड़ा सा छिड़काव करेंगे और आप देख सकते हो सब्जी का कलर कितना प्यारा दिखाई दे रहा है। खाने में ये सब्जी बहुत ही टेस्टी है, तो आप इस सब्जी को एक बार बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी रेसिपी आप लोगों को मिलती रहे। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.